वाहिकुर्ची का खालसा, वाहिकुर्ची की फते, पंजाबी ओडियोबुक यूट्यूब चैनल सुन रहे सारे सरूतियानू, मेरे मिनंदर कौरवलू, प्यार परी, सच्छ रीकाद। किताब वीवी सदी दी सिख राजनीती, पाग पंदरमा, पना नंबर 27, कांग्रस दी हार, एमर्जेंसी दा कौडा फानू, 25 जून 1975 दी अधी रात नू केंदर सरकार ने सविदान दी तारा 352 दे अधीन, देश अंदर हंगामी हालत एमर्जेंसी दा एलान कार दता, अते लोकां कोडोना दे सोचन, बोलन, लिखन, जथे बंद होन अते विरोध दखावे करन दे सारे जम्हूरिय दिकार खोले गए, अजाद पारत अंदर जम्हूरियत नू इस तरह कतल कार सुटन दा एह पहला वाक्या सी, इंद्रा गांधी ने अपने छोटे पुतर संजे गांधी नू अपनी गद्धी दे वारस वज्जों उबारन टेशिंगारन दी मुहमनू सिखरी ले जान देया होया, समुच्चा राजप्रबंद उस दे अनाडी अते उलाथ हथां दे हवाले कार दता संजे गांधी नू दिली शहर नू सुंदर बनाओन ते पारदी जान सक्या विच हो रहे वादे नू थाएं रोक देन दी अजेही खबत उठी के उसने दिली दियां गरीब मुसल्मान बस्तियां नू बुल्डोजरा नार थे कार देन आते उत्तरी पारदे राज़ा अंद लोकसबादिया चोना अंदर उत्री पारत अंदरों इंद्रा कांग्रस दा पुरी तरा सफाया हो गया सारे खेतर अंदरों उस दा इक वी उमीदवार जेतू नहीं हो सक्या पावे दखनी राज़ा अंदर उस दी पोजीशन जियों दी त्यों बरकरार रही पर इस नाल उत्री पारत अंदर चुली हनेरी तों अपनी गदी बचा के ना राख सकी केंदर अंदर पारते सबना पर मुख विरोधी दलांदे रलेवे नाल होंद विच आई जनता पाटी दी हकूमत काइम हो गई जिसने उत्री राज़ा अंदर लियां कांगरस सरकारा नू बरतर्फ करके नवियां असंबली चोना करोन दा निर्ना लेलिया अकाली दाल जिसने 1973-74 तोही जै परकाश नरायन दी अगवाई हेट उबर उसर रही लहर नाल अपना पका नाता गंडलिया होया सी जिसने लीडर्शिप अंदर ले एक वर्ग दी डावा डोलता उत्ते काबू पाउंदे होये एमर्जंसी विरुद मोर्चा लाके अते नौ महिन्या अंदर चाली हजारतों पर गिरिफतारियां देके देश पार अंदर जम्हूरियत ले जद्दो जहद दी गुर्ज जित लैन दा मान अते जास खाटलया होया सी ने जनता पाटी नाल चोण गठ जोड कारके पंजाब असंबली दिया चोणा अंदर हुंजा फेरू जित हासल कार ले इसने कुल कत्ती फीस दी वोटां लाके अठवनजा सीटां अपने बोजे विच पा लेंगा इकल्डी जनता पाटी ने ही कांगरस कोडों 25 सीटां खो लेंगा कांगरस 1972 विच च्याट दे मुकाबले 1977 विच केवल 17 सीटां ते ही जित नसीब हो सकी अथे वोट परतीशत विच तकरीबन 9% दी दा खसारा चलना पया इक वर फिर पंजाब दा हिंदू वर्ग पारू रूप विच कांगरस दे विरोध विच खड़ा हो गया अते इस तरह उस दी पंजाब दे चोन नतीजियानू अपनी मर्जी अनुसार प्रभावतकार सकन दी समरथा दा सारे राजसी दला नू लोहा मनना पया पामे अकाली दाल अपनी निरोल बह गिंती दे जोर इकलियां ही अपनी सरकार बना साकदा सी पर अकाली लीडर्शिप ने लम्मी सोच के जनता पार्टी नाल सांजी सरकार बना नू तरजी दती क्योंकि अकाली दल कुल हिंद पदर ते अमली तोर ते जनता पार्टी दी सहाईक टुकडी वज्जों विच रहा सी अतिके इंदर दी जनता सरकार विच छोटा पाईवाल बन्या होया सी सोवी जून उनिसोस सत्तर नू सरदार परकाश सिंग बादल दी अगवाई हेट पंजाब अंदर एक वार फिर सांजी सिरकार ने कार्जिकार संबाल लेया सरदार बादल दी मुख मंत्री दे रूप विच एह दुजी मित सी जेकर काली लीडर्शिप दे आम राज सी सुबा आते सब्याचार दी गाल करनी होवे ता काली दाल दी अगवाई हेट बनी सरकार दी एह तीजी पारी मामूली फरका नाल पहलिया दो पारिया दाही सुस्त दोहराव सी पंजाब अंदर जन्ता पार्टी जानसंग दाही नमा अवतार सी बेशक सांथफते सिंग इस संसारतों कूच कार चुक्या सी पर काली दाल उस दुआरा निर्दारत की ती मार्ग सेथ दी वफादारी नाल आग्या पालन करके चाल रहा सी सो इस हिसाब नाल नमी सरकार नू दरपेश हालता अते समस्यावा अते ना प्रती दोन्नों पर मुख सांजी दारा अकाली दालते जानसंग दी पहुँच अते रवये अंदर बुनियादीता की वड़ी तब दिल्ली वे देखन नू नहीं मिली सांजी सरकार दा एह तीजा दौर सबना एहम पक्खांतों पहले दो गेडा दा ही दोहराओ अमल साबत हो गुजरिया पहले दो गेडा वांग ही अकाली जनता गाठ जोड सरकार दिया नीतिया अते विकास कारजा दा पलड़ा पेंडू खेतर अते खेती सेक्टर वाल बराबर चुक्या रहा पेंडू जनता दा जीवन पदर उच्चा चुक्कन लई 302 क्रोड रुपए दा संयुक्त पेंडू विकास प्रोग्राम IRDP छोया गया हिमाचल सरकार नाल थीन डैम प्रोजेक्ट दा समझोता सही बंद कीता गया गरीब किसाना नू राहत देन ली बिजली दियां मोटरां दे बिलां ते सहकारी करजे दियां दरांच कटोतियां कितियां गया पेंडा नू पकियां सडका नाल जोडन पेंडू हस्पतालना ते डिस्पैंसरियां जवादा गरन दलित वर्गां लेई पिंडाज तरम शालामा बणोन अते उनानू 8,000 रुपे ताक मुफ्त करजे देन वर्गियां लोग पला इसकीमा ते विकास सरगर्मिया दा पेंडू लोकां दे जीवन उते अच्छा प्रबापया इक तुलनात्मक अधियान अनुसार 1972 तों सततर दे कांगरसी राज हेट खेती पैदावार विच होए 5.5 फीस दी वादे दी तुलना विच उनिस सततर तों 89 दे दो वरियां दुरान इस आंक विच तिन फीस दी वादा नोट किता गया चोनी दी पैदावार 1972 तों सततर विच 17.5 लाख टान प्रती साल तो वाद के 1977 तों 89 विच कती लाख टान हो गई कंक दी पैदावार विच 57.89 लाख टान तों वाद के 79 लाख टान तक जापड़ी जेकर कांगरस हकोमत हेट पंजा सालां चकुल 15,490 ट्यूब वेल चालू किते गए तक काली जनता सरकार दे दो सालां अंदर ही इस नालों डेड़े अर्थाथ 23,714 ट्यूब वेल लगाए गए मोटरां दे बिलां दी दार 17.50 रुपे प्रती हार्स पावर तों कटा आके 11.50 रुपे प्रती हार्स पावर कार देती गए जेकर कांगरस दे पंज सालां राज काल अंदर कुल 6,204 हेक्टेयर जुमीन पदरी किती गए कांगरस दे राज हेट जारी होए कुल 70 करोड दे सहकारी करजियां दी रकम काली जनता सरकार दे राज काल अंदर 100 करोड दी सीमा पार कर गए सबसीडियां क्याली लग रुपे तो वद के 1 करोड 22 लग रुपे तक अपड़ गईया रसायन कखादा दी खब्त 3.9 लाख टान साल आना तो वद के 5.2 लाख टान साल आना हो गई जिथे कांग्रस राजदे 15 साला दोरान 304 किलोमेटर सुए अते 830 किलोमेटर खाले पके किते ओथे अकाली जनता सरकार दे 2 साला अंदर 760 किलोमेटर सुए ते 72 किलोमेटर खाले पके किते गए कांग्रस राजदे 20 साला अंदर खोले गए कुल 366 सहाइक सिहत केंदरा दी तुलना विच बादल सरकार ने 2 साला अंदर 330 सहाइक सिहत केंदरा दी स्थापना कारमारी कांग्रस राज दे 20 साल लांच पेंडू खेतर अंदर 25 बिस्तरयां दे सिर्फ 7 हस्पताल ही खोले गई जदकी काली जनता सरकार ने 2 साला अंदर ही अजेह 46 हस्पताल खोल दते इस तो इलावा पेंडू इलाकियां अंदर 6 कताई मिलां, 2 खांड मिलां, 7 कपडा मिलां खोलियां गई जदकी कांग्रस राज हेट पेंडू खेतर अंदर अजेही 1 वी मिल नहीं खोली गई जेकर कांग्रस सरकार ने 25 सालांच 225 स्कूल अधा दरजावदाया ता काली जनता सरकार ने 2 सालांच 308 स्कूल अपग्रेड कार दते इस तरह काली दाल दियां पंजाब नू पारत दा कैलिफॉर्निया बनाओं दियां खाहशां ते कोशिशां दे नतिजे वज्जों समुच्चे पारत दी ओस्तन 1280 रुपे प्रती जी आमदन दी तुलना विच पंजाब दी प्रती जी आमदन इस नालों दो गुणा दे नेडे 2101 रुपे जा पोंची जेकर मनुख निरा आर्थिक जीव हुंदा ता पंजाब दे लोग खासकार के सिख पाई चारा अते उस तो वाद के जाट किसान वर्ग दी अकाली जनता सरकार प्रती किसे वड़ी असंतुष्टी जा नराजगी दी कोई वजा नहीं सी बांदी क्योंकि इस सरकार ने पेंडू पाई चारे दी आम करके अते किसान वर्ग दी खास करके आर्थिक बेतरी ते समाजिक पलाई ली अपने यतना अंदर कोई वड़ी कसर नहीं सी रैंद दी इस दे नतीजेवी साफ जाहर हो रही सान होरना राजगी दे मुकाबले पंजाब दे लोकां दी आर्थिक दशा ते उना दे जीवन पदर अंदर आया सुदार पर तक नजरी पैरहा सी पर मनुख निरिया आर्थिक लोडां दा मोह ताज नहीं उस दे जीवन दा इन्ना ही एहम अते कई हालतां विच इस नाड़ों वी वद एहम पक उस दी सब्याचारक होंद है जिस चों उस दियां कई अती जरूरी सब्याचारक ते रुखानी लोडां जनम लेंदिया हन अते एही मनुख नू जानवर नाडों वक्रयों वाडा द्रिश्टी तो देखियां आर्थिक विकास्तों इलावा वी सिख पंथ दे कुझ होर रुखानी सरोकार ते कामनावा सन जिनानू बुझना ते संतुष्ट करना बनदा सी पर अकाली लीडरशिप अपने सुंगड में वर्ग द्रिश्टी कोण दी वजा करके सिख कौम दि सिखी नू पर फुलत होया देखन दी खाहश वी दड़वाटके बेठी होई सी आम सिख अपनी ते पंजाब दी आर्थिक बेतरी ले यकीनन ही जोरदार इच्छामा पाल रहा सी पर उह सिखी दी चार्दी कलादा वी बराबर अभी लाखी सी उख पंजाब नू कैलिफॉर अपना उनले उत्सक जरूर सी पर नाल ही हो पंजाब दी सिख आत्मा नू कोई जर्ब आई नहीं सी देख जार साकदा जेकर उसनू पंजाब दी तरती ते इस दे वायू मंडल चोन लगातार सिखी दी खुश बोई नहीं ओंदी ताहो आर्थिक तौर थे खुशाल होन दे बावजूद अपने आपनो रुहानी तौर ते कंगाल समझन दी पावनातों मुक्त नहीं हो सकता इसकार के दसा साला दे अर्से अंदर पंजाब विच तिन वार अकाली सिरकार बणन अते टुटन दे सिल्सले ने सिखा दे मना उते दोरा असर छट्या इसने सिख आकांखि दे आर्थिक अद नू तावावा हद तक संतुष्ट का दता पामे की एह संतुष्टी कदे वी संपूरन नहीं हों दी पर इस दे रुहानी अद उते लगा तार विरान गी छाई रही होरना गलना तो इलावा इस दी एक वड़ी वजा एह सी के जद्वी काली दालनू हकूम ती ताकत उते बिराजमान होन दा सुबाग प्रापत होया तद जित्थे सिख समाज दी आर्थिक ते समाजी बेतरी लई ता पर पूरी अतन किते गए उत्थे सिखी दी चड़ी कला लई तार्मिक ते सब्याचार खेतर अंदर लुडिंदे कारगर कदम उठाउन तो निरं सिख समाज अंदरला इक वर्ग आर्थिक तौर ते जिरूर माला माल हो गया परस्दे लई खासा पांथनों बहुत ही पारी कीमत चुकानी पह गई आर्थिक खुशाली दिया पुलांगा पार रहे पंजाब अंदर सिखी दी रू निरंतर मुर्जांदी चली गई अते सिख समाज अनेका किसम दे निगारवादी अमला दी मारू जकड विच आके रह गया नैतिक ते सब्याचारक विगाड आर्थिक खुशाली ने तन आर्षिक वर्ग दी जीवन शैली अंदर वड़े विगाड पैदा कारदते खास कारके जट जिमिदार तब के अंदर एह देखंच आया है कि इस वर्ग कोड पैसे नू सांबन दा माजना नहीं अते ना ही इसनू वर्तन दी तहजीब है उस दी सोच अते विहार उते जागीरू सब्याचार दा गेरा असर होन करके उस अंदर पैसे दा फजूल उजाडा ते उजड पर गटावा करन दी जागीरू परवर्ती बहुत मुझबूत है हरे इनकलाब दे मुडले साला अंदर हो पैसे दी पैदावार, मुखी, सर्माई कारी, प्रडक्टिव इन्वेस्टमेंट दे, पूंजी वादी सब्याचार तो ना ता वाकफ सी ते ना ही आदी पावें तना आड जिमिदार वर्ग अंदर ले कुझ पड़े लिखे, तत होली होली इस पासे वाल रुचित होने शुरू हो गए अते उना खेती दे नाल ही खेती बाड़ी नाल जुडवे वपारक खेतरां, डीजल ते पेट्रोल पंप, आर्थ, कोल्ड स्टोर, शेलर, कीडे मार, ते नदीन नाशक दवाईयां दी विक्री आधी आधी अंदर वी पैर पसार ने शुरू कर दते पर जेहे तत्तां दी इकतां गिंती बहुती जादा नहीं बांदी, दुज्या इना वपारक सरगर्मिया विच पैन दे बावजूद उना दी सोच अते विहार अंदर कोई बुनियादी बदला नहीं आया सो कुल मला के सिख जिमिदार वर्ग ने अपनी दौलत दे अफरे में नाल जा गीरू चाज खिलार ने जारी रखे वियाहा ठाकियां ते जहियां होरना समाजी रसमाओ ते समागमा होते अन्यवा पैसा वहोना समाज अंदर अपनी ठुक बना ओली मूं मंगया दाज देना आते मूं अड़के दाज मंगना व्याहां ते होरना खुशी वाले मौक्यां उते शराब कबाब गौन वजौन ते नच्चन पड़कन वाले अशलील सब्याचार नू हला शेरी देनी व्याहां उते गौन वाले खास करके गौन वाले नू सद्धन दी रीत वद जिमिदार वर्ग ने ही तोरी ते पाली है अते अपनी उकात नू जमीन माल की दे गजानाल नपना इस जागीरू सब्याचार दिया पर मुख अलामता हन जो सिखी दिया समाजी ते सब्याचार के कदरा कीमता दा सिद्ध मसद्ध निखेद हन एहे तनवान जिमिदार तबका ही है जिसने अपनी नवी तालों उखडी जीवन शैली दे जरिये पंजाब दे पेंडू समाज दी निर्मलता अंदर पच्छम दे निगारवादी सब्याचार दी सड़ेयांद फिलोन विच पर मुख पुमिका नबाई हरे इनकलाब दिया बरकता सदका पंजाब नू शराब दी प्रती जी खप्त दे मामलेच एशिया दा सब तो मोरी प्रांत बनाउन दा सेरा वद खांदे पिंदे पेंडू जिमिदार वर्ग दे सरही बज़दा है तनाड जिमिदार तता नहीं अपनी संतान नू मेंगे अंग्रेजी स्कूला अंदर पड़ाउन दी रीत दा तोरा तोरया जिस नल पच्छम दी नीवी पदर दी नकल उते पजाब अंदर अंग्रेजी स्कूला दा जाल विच गया चंगिया नौकरिया ते उच्चिया पद्विया दी चाकने सिख जनता नो एह सोचण ते बुजण दा मौका ही न दता कि तालीम दा सब्याचार नाल बहुत ही गेरा सबंद हुंदा है अते बिगानी तालीम बिगानी तहजीव दे संचार ते पासार दाही साधन होने बढ़ दी है पंजाब अंदर इवे ही होया हरे इनकलाब दे नाल ही पंजाब अंदर एक पुठा सब्याचारक इनकलाब आवडिया अशलील फिल्मा लच्चर किसम दे गौन वजोन बिमार रुचियानों उच्शाहत करनवाली साहित समगरी पड़की ले पहरावे श्राब अते सिगरट नोशी दा खुला सेवन दौलत दा अन्ना ते उजड दखावा अपने सब्याचार ते विर्से प्रती नकारी पावना पच्छम दे विचारा ते इस दी जीवन शैली प्रती अन्नी शर्दा ते इस दी निरसंकोच नकल करनदा ताहूरुजान इस सब्याचार दे उबर में रूप परगटावे हन। नावा पिछे सिंग अते कौरदी वर्तनों बंद करके अपने आपनू अगावदू समझन दा पर्म पालन तरम नू पुरातन ते वेला विहाचुकया फलसफा करार दे के नास्तक अखवाण विच उचेची तौर समझन वर्गियां नकारी रुचियां ने सिख तरम ते सब्याचार लेई वड़ा संकट खड़ा कर दता। इहेगाल खास तौर ते नोट करन वाली है कि शेरी मदवर्गी सिख तब के इस लहरतों मुकाबलतन महफूज रहे इस महामारी ने वद पेंडू सिख तब क्या नू ही प्रभावद कीता। इक एहे कि जथेदार सब्याचार तो अपे जवपारक ते सर्माएदारी रुचियां वाले काली आगुवन इस खतरे दा शिदत पर एया एहसास नहीं सी क्योंकि उना दी वद सुता अपने वपारक हितां वाल सी हाथे उना नू सिखी दे पतन खासकार के इस विच आ रहे स दान तक ते नैतिक निगार दी बहुत ही चिंता नहीं सी इसकार के उना दे प्रतिकरम पतित पुने दे वर्तारे उत्ते रिवाजन ते रस्मी अथ्रू केरन तक ही सीमत रहे सान। पतित पुने दिर जानतों ते दिलो चिंता ग्रस्त ते अशान्त होई टकसाली सिख आगू ते विद्वान इस वर्तारे नू कम्यूनिजम दी चड़तनाल जोड के वेखते सान। हिंदु वाजी जेकर रहे गल ना हुंदी यते जेकर पतित पुने दी लहर कम्यूनिजम दी देन ही हुंदी तक कम्यूनिस्ट लहर दे पतनाल पतित पुने दे रुजाननू पारी ठाल पै गई हुंदी पर अजेहा नहीं होया। कम्यूनिस्ट लहर आज जे जाद की कम्यूनिस्ट लहर दे परशामें पूरी तरह टाल चुके हां तां सिख समाज अंदर पतित पुने दियां कुरुचियां दबन दी बजाए पहला दे किसे वी समय नालों वाद पर चांड रूप तारन कर दियां हां। इस नाल एहे गल खुद बखुद सपश्ट हो जान दी है कि पतित पुने दारुजान कम्यूनिस्ट लहर दी देन नहीं सगों एहे वबा सिख समाज उपर पच्चमी सब्याचारते हिंदू जीवन पर नाली दे जुडवें दुर परबामा दी देन है। सिख समाज इस लाग नूँ पच्चमतों सिद्धे रूप चवी ग्रहन करदा है प्रन्तु वद्ध मारू परबाव अपने हिंदू जगत नाल निरंतर ते रोज मरा दे अंतर कर्म चों ग्रहन करदा है। सिख नौजवानना नू मन मत दे रा पौण विच हिंदी फिल्मी सब्याचार दा मुड तों ही पारी योगदान रहा है। पिशले समय दुरान टीवी ते वीडियो कल्चर दे बे रोक ते बे था पासार नाल सिख समाज अंदर नैतिक ते सब्याचारक विगाडां दा अमल अजेही तुस अक्तियार कार गया है कि सिख जीवन मर्यादा लई इक गंबीर संकट खड़ा हो गया है। सथमया सत्रमया विच जद पच्छम दा नैतिक ते रुहानी संकट कोजी शकल अक्तियार कार गया सी यते इसने दुनिया दे काट विगसत मुलकां दे रवाइति समाजी सब्याचारक जीवन उते आपने कुलहेने असर बर्गटोने शुरू कार दते सान ता इना मुलकां द तार्मक हलके अंदर तिखी हिलजुल पैदा हो गई सी सिटे वज्जों पच्छम दी आर्थिक तरक्की ते खुशहाली उते लटू हो उठन दी जगां इसनू शाकते पड़ चोल दी निगानाज देखन दी हांदर रुची पनपन लगी इस मामले विच इसलाम जगत खास क करके इरान कई पक्खातों सिख्या दाइक उदारन महिया का रहासी शाह इरान ने अमरिका दे अशीर वाद ते उस दी छतर चाया थले इरान अंदर आर्थिक तरक्की ते विकास दा जो रा अक्तियार किता जिसनू चिट्टे इनकलाब दा नाउदता गया उसनाल ना सिरफ इरान दे अर्थ चारे अंदर वड़े असन्तूलन ते कजोडता पैदा हो गई सगो इरान दे रवाईती जीवन अमल दा सारा ताल ही उखड गया पच्छमी सब्याचार दे नकारी प्रबावा ने इसलामी रवाईता ते कज़रा कीमता नू वड़ी पदर ते टालाउने शुरू करदती इस दे प्रतिकर्म वज्जों आयत उल्ला खुमीनी दी अधियात्मक ते राजनीतक लीडर्शिप फेट इक जानदार इसलामी लहर लामबंध हो ठी इरान अंदर अमरिक की सामराजवादी हित्ता दी पूर्ती दा संद बनी होई शा इरान दी हकूमत वलनों इरानी जनता दे इस इनकलाबी रोनों वैशी तशद्द नाल शान्त करन दे सारे यतन नाकाम होगे लहू वीट में संगर्शनों बाद अखीर फरवरी 1989 विच शा इरान दी हकूमत लोक रोदे वरोले आगगे सुके तनक्या वांग उड़ गई आयतुल्ला खमीनी दी अगवाई हेट काइम होई इसलामी हकूमत ने इरान दी तरती उत्तों अमरीकी कुस पैट ते दाबे दा हर नामों निशान मिटा देन दा तहिया कार लिया हते सदिशा विच कई ठोस पर बावशाली कदम जुके इरान अंदर वापरे इस इनकलाबी कटना करम ने होर ना था मा उत्ते वी इसलामी ताक्ता नू पारी उच्छा बक्षिया अते मुस्लम जगत अंदर पच्छम दिया निगारवादी सब्याचारक अलामता खिलाफ आम जागरूपता पैदा होन लगी इस दे तुलना विच सथमया सत्तरमया दे दहाक्यां दुरान सिक पंथ अंदरों अजे ही कोई होनहार ताक्त पैदा ना हो सकी जो ना सिर्फ पतित पुने दे रुजान दे अमली सोमे दे पिशान कार साक दी सगो नाल ही इस सच्चाई नूवी ग्रहन कार साक दी कि एहे सिक पंथ अंदर ला माया तारी वर्ग ही है जो सिक समाज अंदर पच्चम दे निगारवादी सब्याचाव दी सड़े आंद नूव फे लाउन दा पर मुख वाहक बन्या होया है जे कर पंथ अंदर ले किसे वर्ग ने मसले दी इस रूप विच पशान कार लई होंदी ता हालत ने पक नाल ही सिफ्ती मोडा कट्या होंदा प्रंतु जी में दस्या जा चुका है सिख कौम दी तार्मक दे राज सी लीडर्शिप सठ्विया सत्र्मिया विच कम्यूनिस्ट लहर दी चर्थ ते पेश कदमी तों इस कदर पैमान हो गई सी के उसनों हिंदू वाद जयां पच्छम दे सब्याचार कहले दी तुलना इस गाल विच कोई शक नहीं के इहे दौर कम्यूनिस्ट लहर दी संसार व्यापी चट्थ दा दौर सी सठ्विया दे दूसरे अद विच दुनिया दे लगपाग सबना खितियां ते देशा अंदर कायम मुकाम हालतां तों बदजन होया नौजवान वर्ग मना विच नवे स शक्ती समेत हर किसम दी हाकम शाही अथौरटी नौवंगार दे होये सडकां ते निकल तो रेसान विच नाम दी जनता वलो कम्यूनिस्ट पार्टी दे गवाई हेट कौमी मुक्ती दी जद्दो जहद दा बेहद उच शाही ते गौर्वशाली तिहास लिखया जा रहा सी अमरिकी समराज वादियां दुआरा विच नाम दे कम्यूनिस्ट कबजे हेटले उत्री पाग दे पोटे पोटे नौ बी बवन्जा बंबारां चों वर्दे ना पाम बंबा नाल परो सुटन दे बावजूद विच नामी जनता अपनिया जित्तां दे जशन मनोंदी होई न रंतर मुकमल फतेवाल वद रही सी अफरिक्का ते एशिया अंदर बस्तिवाद दी रहन खूंद नू हूझ सुटन लई आजादी ते कौमी मुक्ति दियां लेरां दी बहार आई होई सी यते इना लेरां अंदर कम्यूनिस्ट ताक्ता एहं पोमिका अदाकारिया सान। फ्रांस ते होरना यूर्पी देशा अंदर नौजवान विदिया थी वर्ग स्थापती इस्टैबलिश्मेंट नू चुनोती दंदा होया सडका उते निकलाया सी पारत अंदर कम्यूनिस्ट ताक्ता ने दो राज्या पच्मी बंगाल ते केरला अंदर अपनी पारू हैसिय पच्मी बंगाल दे नकसल बाड़ी ना दे खेतर चों उठी खाड़कू कम्यूनिस्ट लहर जंगल दी अगवांग तेजी नाल सारे देश अंदर फैल गई सी पंजाब अंदर पड़े लिखे पेंडू सिख नौजवान वड़ी गिंती विच इस लहर वाल कीले गई सान त पंजाब दे कालज दे युनिवर्स्टियां कम्यूनिस्ट लहर दे मजबूत गड़ां विच तब्दील हो गई सान। कम्यूनिस्ट विचार तारा दे जुन्नी पर बाभेट पड़े लिखे सिख नौजवान ना अंदर तरम तो नाबर होन। खासकर के सिखी दे बारी चि चिंता ग्रस्ट हो जाना ते कम्यूनिसम दे तेजी नालवाद पसर रहे पर बावनू तौखले परी नजर नाल देखना और सुबाविक जा अनुचित नहीं सी। पर इरान अंदर लियां इसलामी ताक्तां दी तुलना विच सिख लीडर्शिप दे विचार तारक नजर्य विच वड़ा काज एहे सी के उसकोड बुनियादी दुश्मन ते फौरी दुश्मन विच कार अते चिर सदीमी ते वक्ती खत्रे विच कार निखेडा करन दी सूज समरथा जां एहे कैल वो की रुची नहीं सी। बाद विच वापरे कटना करम ने एहे सचाई पर तक विचारतार कवनगी दा सी अते हिंदुवादी हल ले दी तुलना विच इस दी मार बहुत सी मसी। कम्यूनिस्ट विचारतारा बहुत जोर लाके वी सिख नौजवाना ते बुद्धी जिवियां दे एक हिस्से नू ही परबावत कार साक दी सी। इस विच समुचे सिख पा देख छोटे हिससे नू ही अपने परबाव हेठ ले ओन विच सफल हो सकी सी। आम सिख जनता ने इस दा कोई खास असर नहीं सी कबूलिया। सिख नौजवाना उत्ते विच दा परबाव थोड़ा चर ही साबत होया। इस दी तुलना विच हिंदुवाद दा खतरा आर्जी नहीं सगों चिर सदीवी है। उस दी मार सिख पांथ दे कुझ वर्गां तक सीमत नहीं। ओहो बने सबुते पाइचारे नू निगल लैन दी पुख ते समरथा राखदा है। मारकस वाद दी तुलना विच ब्रामन वाद दा सिख समाज उते विचार तारक असर किते वद व्यापक ते गैरा है। एहम गल एहे कि उस दा विरोध सिखी दे सरूप वाले पाखनाल कट अते सिखी दे सदान तक पाखनाल वाद है। लोड़ पैन ते ओहो सिखी देस रूप नालता समझोता काव साकदा है पर सिखी देस दानता प्रती अपनी जदी नफरत दुश्मनी नू ओहो इक पाल लई वी नहीं पला साकदा सो इस दृष्टी तो देखियां उस वेले वी जद कम्यूनिस्ट विचारतारा सिख नौजवानना अंदर नास्तक पुणे ते पतित पुणे वर्गियां करुचियां नू चाहत करनवाला मुख परेरक तत बनी होई सी हिंदुवाद दे खतरे नू कटा के देखन जा इस प्रती अवेसले होन दा कोई कारण नहीं सी बाद विच जाके सांत जन्यायल सिंग पिंडरावाले ने ठोस अमल दे जरिये एहे गल साबत कार दखाई के सथमया सत्तरमया विच सिख लीडरशिप द्वारा हिंदुवाद नू छोट दे के कम्यूनिजम नाल निरार्थक आडा लाउन दा पैंटडा सापदेप लेखे रसी नू कुटन वाली गाल सी इवे ही सिख समाज नू खासकार के सिख नौजवाना नू पच्छमदिया नकारी तत्वालिया सब्याचारक लामता प्रती सुचेत आते जागरुक करन दी था कम्यूनिजम ते नास्तक पुने विरुद अमूरत अब्स्ट्रेक्ट पदर ते कीता गया प्रापेगंडा अन उपजाओ बाणके रह गया सिख विद्वाना ने पच्छम दे नैतिक दे रुहानी संकट दा डूंगा विशलेशन कर्म अते सिख पांथ नू इस दे मारू परबामा तो अगा करन दे कावजवाल लुडिन दा त्यान नहीं दता इरान दे सबका नू ग्रहन करन दी उक्का ही कोई कोशिश सामने नहीं आई इतिहास दे इस एड़े महत्त पूरण कटना कर्म नू बौधिक चर्चा दा विशा तक ना बनोना समुच्चे सिख बुद्धी जीवी वर्ग लई एक मेने वाली गाल है अनांधपुर्दा मता विचार दीन इस अर्चे दे दोरान सिख कौम ने अपने कई एहम पुर्ब मनाई 1906 विच दसम पाथशादा तेनसो साला परगट दिवस बड़ी तूमता अमनाल मनाया गया 1909 विच श्रिग्रु नानक देव जी दे पांजसों में परकाश उतसव ते वड़े प्रोग्राम रचे गए 1975 विच नौमी पाथशाही दे तिनसो साला शहिदी दिवस ते कौम ने वड़ी पदर ते जलूसां विच शरकत किती लम्मी जद्धो जहद उप्रंथ 1906 विच पंजाबी सुबे दी स्थापना दी मंग वी परवान करवा लई गई अकाली दालनू ते नवार हकूमती आसन उते ब्राजमान होन दा सुपाग वी प्रापत हो गया आर्थिक खेतर अंदर हरे इनकलाब दिया बर्कता ने सिख किसानी ते होरना वर्गा दी आर्थिक दशा अंदर चोखा सुधार लाए आंदा समाज़क ते विद्य खेतर अंदर वी सिख पाई चारे ने मुकाबलतन चंगी त्रक्की कार लाई फॉज पुल्स वगेरा तो लेके राजपरबांद दे होरना खेतरा ताक गिनवे चुणवे सिखान उच्चिया पद्विया वी नसीब हो गया सनत वपार ते तकनीक की खेतरा अंदर वी कुझ चोणवे सिखाने चंगी तरक्की ते शौरत हासल कार लाई पर इस सब कुझ दे बावजूद सिख कौम आत्मक तौर ते उदासी ते टेंदिया कला विच विचर रही सिख उसनों किसे वड़ी कमी ते डूंगे खलादा एहसास हो रहा सिख कमी की सिख इस बारे सिख पंथ ना ता चेतना दी पदर ते सपश्ट सिख ते ना इकमत सिख पंथ दे अड़ अड़ वर्गां ते हिस्सेयां दे अनुबव अलग लग सन पर सारियां दी चीज सांजी सिख सिख कौम चोरा हे ते हरे इनकलाब ने सिख किसान दे सिर्फ कर ही दानया नल नहीं सन पर्द ते नाल ही उस अंदर विद्या ते सोजी दावी पासारा कर्दता सि आरतिये दी वही हुन उस लई उन्नी पेद पर ही शै नहीं सी रह गई उसनो खेती उते लागत ते कमाई दा मोटा जिहा हिसाब किताब अते मार कीट दे गेड मकैनिजम दा आम जिहा ग्यान हासल हो गया सि के बाणिया वर्ग किस तरह उस दी किर्थ कमाई नो दोना हथा नाल मेंगा वेच के ते सस्ता खरीद के हूंज हड़ाप के ले जानदा है जिस सदका ओहो हड़ पनवी मुशकत दे बावजूद तंगी तुर्शी दे सराप तों मुक्त नहीं हो रहा जद की बाणिया वर्ग हाथ दी सफाई नाल ही माला माल होई जा रहा है जाट अते बाणिये दा इह अंतर विरोध जोस दे वडेवडेरे पुष्टा तों एहसास दे पदर ते महसूस कार दे आ रहे सन कार विच दाने आजान नाल स्याने होई जाट दे गेड विच आ गया सी अते हथां दी कमाई नो हाथ दी सफाई नाल हडप के ले जान दे सदियातों पर चलत इस दस्तूर नो उस लई होण चुप करके बरदाश्ट करना मुश्कल होगया सी उस दे अंदर इस सदिया पुराणी लानतों सुर्खरू होण अते अपनी किर्त कमाई दी राखी करन दा जजबा अंगडाईया लेंड लगत आ सी इस मामले विच ओह योग रहनुमाई दी चाक ते तलाश का रहा सी अजेही सूर्थे हाल विच उनिसोते हत्तर चुहत्तर दुरान पंजाब अंदर कुछ नमिया किसान जथे बंदिया दरश्टे उबर्निया शुरू होगी या सन अते नमी किसम दे किसान अंदोलना ने शकलता अधनी शुरू करदती सी उद्धर अधर्शवादी सिख नौजवाना दा लाल चंडे दी छतर चाया हेट तर्ती उते सुर्ग रचन दा सुपना चकना चूर हो गया सी हरे इनकलाब नाल जुड़ के आई आर्थी खुशहाली ने सिख मद वर्ग दी सर्फ सुर्त नूही हलूना नहीं सिदता नाल ही उस दिया इच्छामा नूवी वड़ा पींग हुलारा दे दता सी उस अंदर जिन्दगी विच सफल होन दी जोरदार इच्छा ते तांग पैदा हो गई सी हरे इनकलाब ते उस नाल जुड़ के आईया समाद जी सब्याचारक तबदिलिया ने सफलता दार रवायती संकल्प तोड़ दता सी हुन सफलता विच पैसा, दौलत, चोदर, सत्ता, शौरत, रुतबा ते मानवकार सब कुछ शामल हो गया सी पर इना टीचेया नूँ हासल करन दे मौके बहुते आम नहीं सन नाहीना नूँ हासल करन दे संस्थागत साधन इन्ने मौकले सन की इना मदवर्गी आशामा दी तरपती हो साकदी सफलता दी समंजल दे राविच टेर सारिया टांचा गत रोकां स्ट्रक्चल बैरियर सन जिना नूँ पार कर सकना सहल नहीं सी इस तरह सिख मदवर्ग नू काइम मुकाम आर्थक ते राजसी टांचे अंदर वड़िया टांचा गत तब्दिलिया दी शिदत परी लोड महसूस हों लगी अते उह सिख कौम दे राजसी रैबरा कोड़ों इस दिशा विच फौरी ते असरदार कदम चुकन दी उमीद ते मंग करन लग पया सिख समाज अंदर लिया सर्माएदार ताक्तां दोरी स्थती विच फसिया हों गया सन उना दिया सर्माएदारा रुचिया उना नू हिंदू हाकमा नल पाई वाली दे रादी खिच पारें सन पर कट गिंती वर्ग हों दा सराप उना दे इना यतना ते पटी नहीं सी बज़न दे रहा सिख सर्माएदार वर्ग दी वद रही आर्थिक हैसियत पारत दी हिंदू सर्माएदारी अंदर ना सरफ जमाती जलन पैदा करदी है सगो नाल ही फिर्कू साड़ी दी अग वी पड़कौँ दी है हिंदुवादी ताक्ता नू सिख कौम दा आर्थिक अते राज सी पाखतों बल्शाली होना फुटी आख नहीं पौंदा पंजाब अंदर काली कांगरस पार्टी दी मुख शरीक तरहोन करके कांगरस अगुआ दा हमेशा एहे यतन रहा कि अकाली दालनों पंजाब अंदर सत्ता विच और तो हर हिले रोक जावे अते जेकर साब रोका पान के हो सत्ता विच भी आजावे ता उसनों जिन्नी जल्दी हो सके सत्ता तो लांबे कार दता जावे सो केंदर विच कांगरसी हकूमत दे हुंदेयां अकाली लीडर्शिप लई हिंदू हाकमानाल समझोते ते सांज प्याली दे रहा ते अग्गे वदन दियां संभावनावा बहुत ही मद्दम सान एहे नहीं के अकाली लीडर्शिप कांगरसी हाकमानाल समझोते दी इच्छा जा रुची नहीं सी राख दी असल गल एहे सी के कांगरसी हाकम अपनिया गल्बा प्रस्त रुचियां ते फिर कू बद गुमानिया दी वजा करके अकाली लीडर्शिप नू आपनी चात हेट सनमान जनक जगा देन ली तियार नहीं साँ अकाली आगुआ द्वारा उनिसोड ताली तो उनिसोच पंजा विच कांगरसी हाकमा नल कीते गे समझोते बहुते सार्थक नहीं साँ साबत होई फिर उनिसोच सत्तर तों कहत्तर विच वी अकाली लीडर्शिप दे समझोता यतना नू कांगरसी हाकमा वलनों कोई उच्छाही हुंगारा नहीं सी मिलिया उनिसोच हत्तर ती हत्तर दा काल खांड अकाली लीडर्शिप लई बाजशगनिया पर्यासी जून उनिसोच हत्तर विच सदार बादल दी अगवाई हेठली अकाली वजारत अदवाटे ही दाम तोड गई सी 1972 विच एको साल दे अर्से अंदर अकाली दालनू उपरो थल्ली पहलना लोग सबादियां ते फिर विदान सबादियां चोणा अंदर लक तोडवी हार दा मूँ देखना पह गया 1972 विच कांगरस दा पंजा सालां दे वकफे बाद मुड पूरी चड़ाई नार पंजाब अंदर हकोमती ताकत उते बराजमान हो जाना अकाली आग्वाली वड़ी नमोशी ते मेने वाली गाल से के अंदर विच वी कांगरस दी मजबूत सरकार होन कारके अकाली दालनू पंजाब अंदर पंजा सालां तों पहलना हकोमती आसन ग्रहन करन दी कोई दूर दीवी संभावना नजर नहीं सी ओंदी इहे हालत यकीनन ही अकाली लीडर्शिप उते बेदली ते मायूसी दा असर चाड रही सी 1972 विच ही संथफते सिंग ते संथचनन सिंग दे अगड़ पिछड चलाना कारजान नाल अकाली दाल दे अंदर लीडर्शिप दा खला पैदा हो गया सी पावे मगर ले दो तिन साला अंदर इस संथ जोड़ी दे वकार ते असर रसूख नू तकड़ा खोरा लग गया सी पर फिर वी अकाली दाल अंदर दसा साला तो संथफते सिंग दे हर वचन नू सात वचन कैके परवान कार लैन दी जो प्रथा तुरी हों दी सी उस दी अचानक होई मौत नाल काली दाल दे सामने लीडर्शिप दी समस्या पैदा होनी सुबावक सी जद कोई लेहर जां संगठन चर्थ दी वस्था विछोवे ता जहिया समस्यावा मुकाबलतन सौखिया नजिठ लें जान दिया हन पर दिलगीरी दे आलम चों गुजर रही जथे बंदी लेई लीडर्शिप दी समस्या दा हल इना आसान नहीं रहे जान दा पामे काली दाल ते श्रोमनी गुर्द्वार प्रबंद कमेटी दे नमे परदाना दी चोन दा अमल बिना किसे वड़े रफ़ड दे निर्विगन ने प्रे चाड़ गया सी या ते जथेदार मोहन सिंग तुड ते जथेदार गुर्बचन सिंग टोड़ा ने करमवार अकाली दाल ते श्रोमनी गुर्द्वार प्रबंद कमेटी दी वागडोर संबाल लई सी पर इस दे बावजूद सिख पंथ अंदर लीडर्शिप दा मसला अजे अंतम रूप विच हाल नहीं सी होया अकाली दाल दे अंदर कई किसम दियां ताकतां ते रुजाना विचकार खिचो तान जारी सी पावे इसने अज खुलम खुला रूप तारन नहीं सी कीता शुरूतों ही अकाली दाल दी अंग बंतर ते कार्ज शैली आम राज सी दला नाडों काफी अलग किसम दी रही है इस कोड इस दियां नीतियां ते अमली सरगर्मिया नो सेध महिया करनवाडा कोई बकाईदा लिखती प्रोग्राम कदे भी नहीं रहा इस दे सविदा आनंदर दर्ज आम असूल ते मनोरत ही इस दियां नीतियां ते सरगर्मिया लई मोटी जही आम सेध निरदारत कारदे रहे हैं अलग-लग मौक्यां ते दरपेश, मसलियां बारे मते परवान कार ले जान दे हान ते उना दे नसार ही सरगर्मिया दी रूप रेखा उलीक ले जान दी है एहम मसलियां बारे जथे बंदी अंदर उपर तो लेके हिठा तक अलग-लग किसम दे विचारां ते रावा नुझ जानन इना बारे जथे बंदी अंदर गहर गंबीर विचार वटांदरा करन अते काली दाल दे बुन्यादी मनोर्थां दी रौशनी विच अंतम नरने लेन दा जम हूरी तरीका कार अमल विच ले ओन दी परत ते कोशिश काट ही देखनों मिली है आम करके पारू लीडर्शिप वल्लों अपनी सिदान तक मत अते राजिसी सहूलत मताबक निरने ते फैसले लेन दी आप मती रीत दाही वद बोल बाला रहा है आम हालत अंदर अकाली दाल नो इस आप हुद्रे टांगनाल काम करन विच कोई वड़ी दिक्कत नहीं आई होर कोई वी अकाली आगो इस रुतबे दे लाइक नहीं सी के ओहो दाल दिया नीतियां सबंदी आप मते टांगनाल निरने लेन दद कार पुगा साकदा अलाग अलाग वर्गां ते व्यक्तियां वल्लो अकाली दाल दिया नीतियां नो आपो अपने जमाती ते निजी गत हैता अनुसार मोडा देन दे यतन हो रहे सन अजेही हालत विच अकाली लीडरशिप नो किसे वन्यों एह सियानी मात मिल गई के ठोस पालसी प्रोग्राम दी गैर माजूदगी विच अकाली दाल सिदान तक गंदल चौंद ते अपा तापी दी जिलन्चों बाहर नहीं निकल सकेगा इस रोशनी विच अकाली दाल दी वर्किंग कमेटी ने 11 दसंबर 1972 दी मीटिंग विच एहे एहम निर्ना लेलेया कि देश दे समुच्चे राजसी कटना करम ते स्यासी द्रिशनों सामने राख देया होया अकाली दाल दे मनोर्था ते नीतियां बारे नवे सिर्यों विचार करके पालसी प्रोग्राम त्यार किता जावे इस मकसद वास ते उसे मीटिंग विच सरदार सुर्जी सिंग बरनाडा दे अगवाई हेट एक बारा मेंबरी सब कमेटी स्थापत किती गई जिसनों जल्दी तो जल्दी पालसी प्रोग्राम त्यार करके वर्किंग कमेटी अगे रखन दा आदेश दता गया इस सब कमेटी ने 10 महिन्या विच 11 बैटकां कीतिया ते पालसी प्रोग्राम दा खरडा त्यार करके वर्किंग कमेटी दे सपुर्ध काज़ता वर्किंग कमेटी ने 16 अक्तूबर 1973 नो शिरी अनन्दपूर साहिव विखे होई दो रोजा मीटिंग अंदर इस खरड़े उत्ते पर्मी बहस विचार करनो परंत लुडिंदियां सोद्धा ते अदला बदलियां करके इस खरड़े नो अंतम रूप विच प्रमान कार लिया अकाली दाल दे ततकाली सकत्तर सदार जमेर सिंग वलों पालसी प्रोग्राम दा इह खरड़ा 17 अक्तूबर 1973 नो बकाईदा रूप विच जारी कार दता गया अकाली दाल अंदर पालसी प्रोग्राम दी जगा मतेयां दी रुवायत दा बोल बाला होन करके बाद विच एह पालसी प्रोग्राम अनांदपूर साहिब दे मते दे ना हेट मशुहूर होया अनांदपूर साहिब दे मते अंदर शुरोमनी काली दाल दे बुनियादी सदानता ते मनोर्था नो अंकत करंतों इलावा आर्थिक सब्याचारक ते विद्यक खेतर ना सबंदत नीतियां दा खुलासा किता गया है नाल ही सिख पांथदिया कुझ उबर्विया फौरी मंगा ते मसलिया नो विव बार्या गया है पर मते दा असली तत इस दे बुनियादी सदानता मनोर्था ते राजिसी निशाने वाले पाग अंदर समोया होया है सर्दार कपूर सिंग दी राजनी तक विचारतारक सोच ते लिखन शैलीतों वाकफ किसे वी व्यक्ती लई पैंदी नजरे ही एहे पशान कार लेनी ओखी नहीं के मते दा एहे हिस्सा सर्दार साहे भुरां दी ही परमान करचना है सर्दार कपूर सिंग उनिसो बाहट त्रेहंट तों ही जादतों संद्फते सिंग ने मासरतारा सिंग नों लांबे करके अकाली दाल दी वागडोर संबाल ले होई सी यते अकाली दाल ते अकाली राजनीती दे अफिर कू करन दी रुची पर गटोनी शुरू कर दती होई सी अकाली दाल दी सदान तक बनियाद नो खोरा पॉंड दे यतना दने रंतर तिखा विरोध कार दे आ रहे सन उननों एहे गल बहुत दुखी ते परिशान का रही सी के अकाली लीरिशिप हिंदू हाकमा दी खुश नो दी हासल करन लई खाल सा पांथ दे मूल आशियां ते इस दियां राजसी मंगा नो पेतला रूप देन अते सिखा दे मना चुँ आजाद पंथक हस्ती दा हैसास ते जजबा खतम करन उते तुली हुई है इस रुची नो लगाम देन लई मते अंदर अकाली दाल नो सिख पांथ दी समुच्ची मर्जी दा एकको एक पर गटाओ करार दिन देंदें होयां इस दे पंथक खासे नो यकिन्नी बनाई रखन दी सेध निर्दारत कीती गई अकाली दाल दे मनोर्था दी गालकार दें होयां सिख पंथक आजाद हस्ती दा एहसास काइम रखन उते उचेचा जोर दता गया ते सिख कौम दी प्रभुता दे संकल्प नू अमली जामा पहनौन ली अजेहे देश काल ते राजसी विदान दी तारना पेश किती गई जिस विच सिख पंथ दे कौमी जजबे दे कौमीत दा पर गटाओ पूरन तोर दे मूर्ती मान दे पर जुवलत हो सके पंजाबी सुबे दी स्थापना नाल सिख पंथ अंदर राजसी निशानने बारे पैदा होए पंबल पूसे नू दूर करन दे मंतव नाल मते अंदर साफ शब्दां विच एही गल्चितारी गई की पंथक राजसी निशानना निश्चे तौर ते साहिब दसम पाथशा दे आदेशा सिख इतिहास दे पन्ने आते खालसा पांथ दे मान अंदर विच उक्रिया चलेया आ रहा है जिस दा मकसद खालसा जिदे बोल बाले है खालसा जिदे जनम सद अधकार नो दरिष्ट मान करन लेई लोडीन दे देश काल ते राजसी विदान दी सरजना प्राप्ती श्रोमनी काली दाल दे बुन्यादी टांचे दी नी है देश अंदर सही अर्थां विच फेडरल टांचे दी उसारी दी वजाहत कार दे होए पं पारे मामलयां विच पंजाब ते होरना सूबयानों पूरन खुद मुक्तियारी देन दी पुजीशन उबारी गई अकाली दाल दी फेडरल टांचे बारे उपरोक्त तारना अंदर कोई नवी जा विशेश गाल नहीं सी बरतानवी हाकमा वलों पारत नू आजादी सौंपन मौके कैबिनेट मिशन योजना अंदर इन बिन एहो तजवी सुझाई गई सी अजादी तो बाद कुझ राज इसी ताक्ता वलों लगातार जहियां मंगा उठाईयां जा रहियां सान्थ खास करके तामिल नाडू अंदर ले द्रावड दलां ते पच्छमी बंगाल ते केरला दियां कम्यूनिस्ट ताक्ता सालां तो इस मंगूते जोर दियां आ रहियां सान्थ परकाली लीडर्शिप दे मुहों फेडरल टांचे दी गाल निकलन दी देर सी के पंजाब दियां हिंदू फिरका परस्त ताक्ता ने अपनी फित्रत मताबक इस वरुद तिखा वावेला खड़ा कर दता हमेशा वांग महाशा प्रेस ने इस सिख वरुद दी फिरकू पर चार मुहिम दी तुरंत कमान संबाल दी देश दी एक तते खंड़ता नू दुहाई पटदेयां होयां अनन्दपुर साहिद दे मते नू वक्ष वादी कह के पंड़िया जान लगा अते इस दी 1940 वाले मुस्लम लीग दे मते नाग तुलना कीती जान लगी अकाली आगुआ दे नाउते समुची सिख कौम दी देश प्रती वफादारी बारे शंके पर गटाए जान लगे इस नाल अकाली लीडर्शिप यकदम बचाओ दे पैंतरे ते आगई अते इनान्दपुर साहिद दे मते अंदर दर्ज पजीशना उते दर्टा नाल पैरा देंदी बजाए बचाओ दे रा तलाशन लग पई असल विच अकाली लीडर्शिप अंदर ला माया तारी रुचियाँ वाला स्वार्थ जीवी वर्ग जेही कोई वी पजीशन लैन तों तरहिंदा है जिस नाल उस दा हिंदुवादी ताक्ता नाल पाई वाली दा रा बांध होंदा होगे हिंदुवादी ताक्ता एकता वैसे ही सदान तक रूप विच पारत अंदर फेडरल राज परबंद दी था कस्मे कंट्रोल वाले केंदर मुखी टांचे दिया मुद्दई हन इसकर के उना नू आम रूप विच ही फेडरल टांचे दी तजवीज सखाऊं दी नहीं वह किसे हालत विच किसे हिंदु बहुगेंटी वाले राज लेईता वद अधकारां दी मांगना सैमती पर गटा साकदिया हन प्रंतु किसे कटगेंटी पाईचारे दी बहुगेंटी वाले राज दे गल उत्तों के इंदर दे जूले नू टिला करन दी तजवीज नू उख काही बरदाश्ट नहीं कार साकतियां वजा एहे की कटगेंटी पाईचारे दी बहुगेंटी वाले राज अंदर हिंदु वर्ग कटगेंटी विच होन दे बावजूद के इंदर दे किले दे जोर बहुगेंटी वाली तड़ी जतार रहा हुंदा है इस तरह कटगेंटी पाईचारे दी बहुगेंटी वाले राज अंदर ली हिंदु वसो दे इहे सुवार्थी हित उसनो फेडरल टांचे दी मंग दे विरोध विच खड़ा कारदन दे हां पंजाब दा हिंदु वर्ग इस मर्ज दा साब नाड़ों वाद शिकार है उस अंदर बहुगेंटी दा हंकार अते सिख कौम प्रती तरसकार इस कदर कार कार गया है कि उहो पंजाब अंदर अपने काट गेंटी रुतबे दी हकीकत नाल समझाता करन ली तियार नहीं ओहो सिख कौम नू हर पाक्षतों कमजोर ते दुबेल बना के रखन दी सोच ते रुची पालदा है इस करके हो पंजाब उत्तों केंदर दा आर्थिक राजिसियत सब्याचार के गल्बा खतम होया देखन दी थां पंजाब नू हर पाक्षतों केंदर दा मुहताज होया दे लिडर्शिप ने उनिससते अत्तर विच अनादपुर साहे दे मते नू सदान तक सपश्टता चों अते दिली निश्चा नाल प्रवान नहीं सिकिता उसने एक खास हालत चों पजे वक्ती रौ अधीन ही इस मते नाल सैंती दा मठ्था अते कच्चा होंगा रा प्रयासी इह हिंदू हाकमा नाल गैर सनमान जनक शर्ता उते समझाते लई वी उतारू हो जान दे हन अते समझाता ना हो सकन दी सूरत विच करारियां पजीशना लें दी मार के बाजी वी कार बैठ दे हन पर आम इह देखन विच आया है कि सदान तक सपश्टता ते वचन बदता दी बज हालता जानदा है अनादपूर साहिब दे मते नाल ठीक एहु गलवापरी उनिसोते हत्तर विच जद काली दाल दी वर्किंग कमेटी वलों अनादपूर साहिब दे मते नाल सैमती पर गटाई गई था काली लीडरशिप यकीनन ही दिलगीरी दिवस्था चों गुजर रही सी पर उस तों छेती बाद हालता ने तिखी करवट ले लई जै परकाश नराइन दी अगवाई हेट कांगरसी हकूमत वरुद एक व्यापक लहर उठ खडी होई अते काली लीडरशिप ने फुरती नाल अपने आपने आपने आपनो इस लहर नाल टोचन कार लेया इक वड़े अते जानदार कांगरस विरोधी लोकूबार दा अंग बान जाननाल अकाली लीडरशिप बेदली तिन राश्ता दे आलम चो निकल के उच्छाही रों विच आ गई उसने अपनी अते नाल ही सिख कौम दी राजसी होनी नू कांगरस विरोधी राजनी तक दला नाल नथी कार दता अकाली लीडरशिप द्वारा पनाई गई एहे राजनी तक सेध उस वास्ते हकूमती सत्ता दा रा ता साफकादी सी प्रंतु इसनल सिख पांथ दी आजादी दा रा मोकला नहीं सी होन्दा कारण एहे कि कांगरस विरोधी हिंदू राजसी दला नाल सांज प्याली पाउन ली अकाली लीडरशिप नू सिख कौम दी नियारी हस्ती तिस तंतर होंद नू उचियोन वाले सदान तक पैंतडे तों पैर पिशांख इसकौने पैने साँ आते नादपूर साहिब दे मते अंदर दर्ज पंथक राजसी निशानने दी पोजीशन त्याग नी पैनी सी अकाली दालवल्लों जै परकाश नराइन दी अगवाई हेठली लेहर विच शामल हो जान आते कांगरस विरोधी राजसी दला नाल सांजा गंड लेंड दे अमल ने अकाली लीडरशिप अंदर ले सरमाएदार सुआर्थ जीवी ततां दीयां हिंदू वादी ताकता नाल सांज प्याली दीयां करूचियां नो होर जादां बाल बख्ष दता एहे ओहो दौर सी जाद सिख कौम दे बुन्यादी हितां ते मसलियां नो पिशवाड़े ताक के सिख समाज अंदर ले कुझ वर्गां दे आर्थिक जमाती हितां ते कुझ आगुआ दियां व्यक्तिकत राजनी तक गर्दानों पर मुक्ता देन वाली राजसी विचारतारा ने सिख राजनीती दे खेतरं दर वड़ी ताकत दे वुकत हासल कार ले इस सारे अर्से दुरान अकाली लीडरिशिप ने अनादपुर साहिब दे मते बारे लगातार मुकमल चुपवटी रखी सिख कौम दी अलग पशान ते इसनों हिंदुवाद हत्थों दर पेश खत्रे दी गल उस दे मुहों कदे पुल के भी नहीं निकली वद जोर किसानी दी आर्थिक लुट खसुट अते कांगरसी हाकमा विलनों पंजाब नल कीते जा रहे तके ते वितकरे वर्गे आम मुद्यान उबारन उत्ते ही दित्ता जानदा रहा हिंदुवादी ताकता नाल सांज प्याली दे अमल विच पंगणा पै जान दे डरों पंजाब नल वितकरे दे पिछे कामकार दी सिख दुश्मन हिंदुवादी सोच अते इस दा हिंदु तरम दे आम गलबा प्रस्त खासे नाल सबंद उगाडन तों लगातार ताड़ा व योगता राजनी तक नाड़ी पुणे ते नैतिक खामियादी वजा करके सर्मायदार स्वार्थ जीवी तत्ता लई लगातार जमीन छाड़दी चली गे जैप्रकाश नरायन दे अशीरवाद नाल उसरे कांग्रस विरोधी असल विच इंद्रा विरोधी राजनी तक गठ जोड कोड़ों सिख कौम दे पले दी आस करनी गिरजां दे आलनेया चों मास पालन वर्गी गाल सी इस गठ जोड अंदर शामल पर मुख राजनी तक दाल तेना दिया मोरी हस्तियां मुरावजी डिसाई अटल बिहारी वाजपाई चौदरी चरन सेंग लाल कृषन अडवा विच केंदर विचे स्थापत होई जनता गाठ जोड सरकार विच पाईवाल बाण गया ता आरिया समाजी ताक्ता ने विरोध ते शिरिके दी पावना चों सिख पांथ विरुद अपने विचारतारक हमले दी तार तेज काब दती सिख कौम दी नियारी हस्ती दे दावे नू चोंवा निशाना बनाओ देया होया अनाधपूर साहिब दे मते नू फिर्कूते वाखवादी गर्दानन दी सुर उच्ची चुक दती गई बावजूद इस ताथदे की अकाली लीडरशिप ने इस मते नू अमली तौरते पूरी तरा नकार छड़्या होया सी उना दे मना नू उन्ना चरतरवास नहीं सी ओंदा जिना चरकाली लीडरशिप इस मते नू दो टुक रूप चरदण अते त्यागन दी पोजीशन नहीं सी लेलें दी एहे हिंदुवादी ताक्तां दे मानदा फोका वहम नहीं सी सगों सिक पांथ दी न्यारी होंद नू खतम करके उसनू हिंदुवाद दे वहन अंदर समो लैंड दे युद नीतक उदेश दी पूर्ती लई अती जुरूरी शर्त सी क्योंकि पंथक अजाध हस्ती दे एहसास जजबे वाड़ा कंडा कड़े बगया हिंदु मानदी एह मुराद पूरी नहीं हो साकती इसे मौके CPM दा अगू हरकिशन सिंग सुर्जीत वी अपनी सिदान तक मातते राज सी लोडां देते है इसे दिशा विच कार्ज शीर सी कामरेड सुर्जीत मुड तों ही अकाली दा ते अकाली राजनीती दा अफिरकू करन यानी की अन पंथ की करन करन दे पूर्जोरियत नकाल दा आरहा सी इसे सोच ते उदेश अदीन उसने पंजाबी सुबे दे संगर्श दुरान मस्तर तारा सिंग दे मुकाबले संद्फदे सिंग दी खुल के मदद की थी उनिसस्तार्ट विच पंजाब अंदर गैर कांगरसी गठ जोड सरकार दी स्थापना विच उसने काफी उबर्मा रोल नबाया ते गैर कांगरसी दला दे सांजे मोर्चे दे कनवीनर दे हैसियत विच अकाली लीडरशिप नाल नेटता रापता गंडन विच चौकी सफलता हासल कार ले इस दे बाद हो काली लीडरशिप अंदर ले अपने संपरका राही काली राजनीती नू अपने पाख विच प्रभावित कार अर्थात अ फिर कू करंदे नाहेठ इसनू पंथक दिशा तो थड़कौन दिया नरंतर कोशिशां विच जुटे होया सी 1977 विच जद कांगरस विरोधी गठ जोड़ दी राजनीती ने एक वार फिर केंदरी स्थान ग्रहन कार लिया ता कामरेट सुर्जीत नू काली राजनीती अंदर दखल देन दा सुनेरी मौका जुड़ गया अकाली दाल DMK ते नैशनल कांफरेंस वर्गिया खेतरी पार्टियां वांग CPM नूवी पच्छमी बंगाल ते केरला अंदर अपनिया सुबाई सरकारा बनोण चुलोण विच केंदरी हकूमत दी नहकी दखल अंदाजी ते तक के शाहिदा सामना करना पैरहा सी इस करके CPM वी खेतरी पार्टियां वांग राजजानू वद अधकारां दी मुद्धई बंगई सी अते उसने इस मुद्धे उत्ते विशाल राजनी तक लाम बंदी करन्दा दा पेंचक पैंतराग तियार कार लिया सी इस मामले चे काली दाल वलनों निगर पूमिका नबाई जान दियां संभावना वनों मद्धे नजर राख दे होयां CPM दी लीदर्शिप ने काली आगवा उते डोरे पाउन दे यतन अरम दते पर क्योंकि उसने काली दाल उते इक तरम अदारत पार्टी होन दे नाते फिर कूपने दा लेबल चिपकार ख्या होया सी इस कार के काली दाल नाल राज सी साज गंडण लई इसनों सैकुलर ते जमहूरी दिख परदान करनी उस दी जुरूरी लोड बाण गई सी इस द्रिश्टी तों कामरेड हरकिशन सिंग सुर्जीत ने अकाली लीडरशिप उते नानपुर साहिब दे मते नू जाता दो टुक रूप चरादकरन जा इस अंदर रदो बदल कारकेस नू वदे रे पचन योग बनाओं ली दबाओ पार रख्या होया सी आजादी तो बाद पहली वार कांगरस पार्टी नू हकूमती सत्ता तों लांबे कारदेन ते गैर कांगरसी गठ जोड सरकार विच अकाली दाल दी शमूलियत नाल सिख पांथ अंदर जित ते संतुष्टी दारों पसर्या होया सी केंदर ते सुभाई पदर ते काली दाल दी हिंदूवादी ताक्ता नाल राज सत्ता विच साज प्याली ने सिख पांथ अंदर हिंदू सिख एक्ता दे पाख विच अजेहा महौल सर्जिदता सी के सिख चेतना अंदर खालसा पांथ दी अलग पशान दा एहसास मद्दम प ताबक इस अंदर लुडिन दी रद्दो बदल करन दा कार्ज सहल हो गया सी इस उदेश दी पूर्टी ले इसने अठाई उनटी अक्तूबर निस सो ठत्तर नूल द्याना विखे जुडी अठारवी सर्बहिंद अकाली कांफरंस दे मौके दी पर पूरवर्तों की ती इस कांफरंस अंदर नवी अकाली लिडरोशिप दी राज इसी विचारता रहा पूरी तरह खिड़के परगट होई कांफरंस अंदर किसे वी प्रमुख अकाली आगुने वक्री सिख कौम दा लफज जबान ते नाले आंदा किसे वी पाशन जा मतें अंदर सिख कौम दी कर तक ना किता गया इत्थो तक की कांफरंस वलो निरंकारियां बारे पास किते गए मते अंदर वी सिख कौम दी न्यारी हस्ती नूँ खतम करन दिया हिंदुवादी कुछालां दा जिकर करन तो सुचेत रूप विचे टाला बटे आ गया पाशना दे मतें अंदर मुख जो हो दे होया लग लग राजिसी आर्थिक तार मक्ते सभ्याचारक मंगा मस्लेयां बारे बारा तुट में मते प्रवान किते गए इन आ बारा मतें चोंक पहले थे कुल तो एहम मते अंदर पंथक राजिसी निशाने नूराज जान ले वदेरे अधिकारान दी मांगता कसंग दता गया जतेदार गुर्चरन सिंग टोड़ा ने जोर लाके त्यार किते अपने एहम पाशन अंदर फेडरलिजम दे सदांत दी प्रबावशाली व्याख्या कर दें होया पारत अंदर फेडरल टांचे दी उसारी ली काफी टुकमिया ते जचनहार तजवीजां सुजाईया पर रड़कमी गल एहे कि सारे पाशन अंदर सिख कौम दी न्यारी हस्ती तेसनु दर पेश खत्रे बारे संकेत मातर वी जिकरना किता गया इथो तक की समुचे पाशन अंदर सिख कौम दा लफज तक वर्तन तों सुचेत रूप विच गुरेश किता गया बाद विच इस पाशन दा जो अंग्रेजी रूप छपवा के वंडिया गया उस विच खालसा पांथनू इक कौम दा रुतबा देन अते पार्ती हाकमावलनों पर गटाई जारहे केंदरी करन दे रुजां दा हिंदुवादी तत उगाडन दी पोजीशन जुरूर उबारी किनी हरानी ते फसोस दी गाल है कि सिख कौम दी नामवर तार्म खस्ती दे पाशन अंदरों सिख आंश इस हद तक गाइब मनफी है कि पारदे थोड़े जहे दिल गुर्दे वाले फेडरलिजम दे हामी किसे वी गैर सिख आगुनू एहे पाशन अपनों विच कोई इतराज नहीं हुएगा इहे काली राजनिती नो इस दे पंथक खासे तों विर्विया करन दी उसका रुची दा तरक पूरन नतीजा सी जिसने सथमिया दे शुरू विच ही गर्बतारना शुरू कर दता सी लुद्याना कांफरेंस अंदर सदार कपूर सिंग ने अपने अकीदे मु जद अगस्त 1989 विच केंदर दी जनता गाठ जोड सरकार अपने ही अंदरूनी विरोधा ते तनामा दी पेड चाड़ गई यते नमे सिर्यों होई यां मद काली चोना राही इंद्रा गांदी मुड हकूमती सत्ता उते बिराजमान हो गई ता काली लीडर्शिप लई फिर मा प्राओ दे राप एंदी राजनी तक मजबूरी थोप दती गई पर उदो तक सिख राजनी ते अंदर एक असलों ही नमा आंश शामल हो चुका सी 1978 दी विसाखी वाली देन अमरिसर विच वापरे खूनी कांड ने सिख कौम सामने नमे सुआलते नमिया चुनोतिया वार्दतिया सान सांत जर्नेल सिंग पिंडरावाले दे राजसी द्रिश उत्ते परगट हो जाननाल कौम दे तिहास दे एक नमे कांड दी सर्जना दा महूरत हो चुक्या सी सो अज जसी एह किताब पना नमबर दो सो नबे तक ही पढ़ांगे तानवाद जी वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फते